प्रेज बार हो गया अब वो किसी भी परिस्थिती में किसी भी नोकरी में जाने के लाइक नहीं है लंगे समय तक उनका सेवा लिया गया और उसके बाद उनको सेवा समाप्ति कर दी गई मसकार में प्रेज कुस्वा फष्ट वियार जारखंड देख रहे हैं देखिए भाजपा एमेल सी जीवन कुमार ने अतिति सिक्षकों को लेकर सरकार से रिक्वेस्ट किया है कहा है कि देखिए इन्हों की अब उम्र भी समाप्त हो गई है इनकी जो सेवा है उसको ध्यान में हुए इन्हें सिक्षक के रुप में बहाल किया जा इन्हें परसान नहीं किया जा इसके साथ ही जीवन कुमार ने अतिति सिक्षकों का आज पक्ष रखा है और ऐसे में लगातार जो अतिति सिक्षक है पटना में परदर्सन कर रहे हैं आज लाठी भी चली है अतिति सिक्ष लेकिन अब उनका मामला सदन में आज गूजा है इसको लेकर जो जीवन कुमार है MLC है भाजपा के उन्होंने सरकार को अपने सरकार को इस बात पर के केंद्र रीत किया है कहा है कि इस पर ध्यान देने की जरूरत है जो अतिती सिख्षक है वो पढ़ाते आये हैं लंबे समय सक सरकार को सिवा देते आये हैं और इसके साथ ही अब जब उनकी उम्र सिमा समाप्त हो रही है नोकरी की फॉर्म कहीं नहीं भर सकते हैं तो ऐसे में उन्हें हटाना उचित नहीं होगा क्या कुछ का नहीं है जीवन कुमार पल्यापन के बयानों को सब्सक्राइब कई लाग ब और इस्थिती में किसी भी नोकरी में जाने के लाइक नहीं है लंबे समय तक उनका सेवा लिया गया और उसके बाद उनको सेवा समाप्ति कर दी गई हमारा यह कहना है कि मात्र अब उसमें से 2500 बचे हैं उनको सिच्छावी बाद समाइब कर लिए आपने साब तोर पे सुना जीवनकुमारकात में जा रहे हैं कि देखिए तमाम जो सिच्छक है उनको जो अतिति सिच्छक है उनको बहाल रखा जाए उनके जो सेवा है उन्होंने जो सर्विस में काम किये हैं उन्होंने जो छात्रों को पढ़ाया है उनकी जो मेहनत है उसको ध्यान रखते हुए उनक साम ऐसे जगह हो जहां पर उन्होंने जाकर ग्यापन भी सौपी है लेकिन अब इस मांसुद सत्र में अतिति सिक्षकों का जो बात है वो जीवन कुमार ने उठाया है और कहा है कि सरकार को इस पर इसको संग्यान मिलेना चाहिए और इस पर अपनी फैसला देना चाहिए अतित का मसा बने रहे है अपश्ट या जर्खंड देख रहे हैं ये लो मुह मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है मतला ये घर कैसे चलेगा हम करेंगे क्या और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए म अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया है अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहां अपना घर भी तो नहीं है वहां इसलिए तो एक और मिठाई का डबा अलग से लाया हूँ अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पूर्णिया के e-homes panorama में पूर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर, आलिशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के सब अड़े अब क्यों मुँमिठा करवा रहे हैं क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं घर वापसी की खुशी पूर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious, lifestyle redefined